अर्जुन उवाच पश्यामि देवांस तव देव देहे सर्वांस तथा भूत विशेष संघान ब्रह्माणम ईशम कमलासनस्थम ऋषींश्च सर्वानुरगांश्च दिव्यान। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के ग्यारहवें अध्याय का पंद्रहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, अर्जुन उवाच, अर्थात अर्जुन बोले, पश्यामि देवांस तव देव देहे, अर्थात देखता हूँ सभी देवों को हे देव आपकी देह में। सर्वांश तथा भूत विशेष संघान, अर्थात तथा सभी विशेष भूतों को संघ में। ब्रह्मांडम ईशम कमलासनस्थम, अर्थात ब्रह्मांड के ईश्वर को कमल आसन पर स्थित को, ऋषिश्च सर्वानुरगांश्च दिव्यान, अर्थात और ऋषियों को और सभी दिव्य नागों को। तो यहाँ पर इस श्लोक से हमें अर्जुन के द्वारा बताया गया विवरण प्रस्तुत किया जाता है कि अर्जुन श्री कृष्ण को किस प्रकार से देख रहे हैं उनके विराट रूप में। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अर्जुन जिस प्रकार से देख रहे हैं और जिस प्रकार से संजय विवरण कर रहे थे श्री कृष्ण के विराट रूप का, उन दोनों में एक सूक्ष्म सा अंतर है। आप ये देखेंगे कि जब संजय श्री कृष्ण का विवरण कर रहे थे वो बार बार बोल रहे थे अनेक, वो बोल रहे थे कि अनेक शस्त्र, अनेक उनके जो आभूषण हैं, अनेक आँखें हैं, तो इस प्रकार से वो बोल रहे थे। किंतु यहाँ पर जब आप देखेंगे कि अर्जुन क्या बोलते हैं, तो अर्जुन यहाँ पर जिस शब्द का उपयोग करेंगे वो है अनंत। तो यहाँ पे आपको संजय और अर्जुन के बीच में जो अंतर दिखेगा वो अनेक और अनंत का अंतर दिखेगा। तो यहाँ पर ये जो अंतर है ये हमें दर्शाता है कि किस प्रकार से अर्जुन जो हैं उनको श्री कृष्ण का अधिक सटीक रूप दिख रहा है संजय की तुलना में। क्योंकि आप देखिए कि अनेक और अनंत इनके बीच में अंतर होता है। अनेक जो होता है वो तब भी सीमित हो सकता है, किंतु अनंत कभी सीमित नहीं होता। अर्थात सौ भी अनेक होगा, सहस्र भी अनेक होगा, किंतु अनंत नहीं होता है सौ या सहस्र। अनंत जो है वो ऐसा है जिसको कि आप गिन नहीं सकते या आप उसको सीमित नहीं कर सकते। तो जो ईश्वर का वास्तविक रूप है वह अनंत है, वह सीमित नहीं है। उसको किसी एक या किसी समूह तक सीमित नहीं किया जा सकता। वह यदि आप उसे किसी एक समूह तक सीमित करेंगे तो वह उसके परे भी होगा।
तो ये जो अनंत का विचार है ये बहुत ही महत्वपूर्ण विचार है जिसको कि बहुत से संप्रदाय समझ नहीं पाए हैं और इस कारण से उन्होंने अपने आप को सीमित यहीं तक कर दिया कि आप उसका विवरण ही नहीं कर सकते। जब अनंत का विचार ही नहीं पता है आपको तो आप विवरण नहीं कर पाएंगे ना, तो वो स्थिति हो जाती है। जब अनंत का विचार यदि आप विकसित कर लें तब आप ईश्वर का विवरण कर सकते हैं। तो ये विचार क्योंकि विकसित नहीं हुआ कुछ संस्थाओं में, कुछ परंपराओं में, इस कारण से उन्होंने कह दिया कि आप ईश्वर का चित्र ही मत बनाइए, आप ईश्वर को कर ही नहीं सकते। किंतु हमारे समाज में अनंत का विचार बहुत पहले से है और इस कारण से उस अनंत के विचार के द्वारा ईश्वर का रूप दर्शा, दर्शाया गया है। तो यहाँ पर अर्जुन जो कह रहे हैं वो यही है कि मैं आपके शरीर में सभी देवताओं को और सभी विशेष भूतों को साथ में देखता हूँ। मैं आपके, आपके देह में जो ब्रह्मांड का ईश है, अर्थात जो भगवान शिव हैं, और जिसने ब्रह्मांड की उत्पत्ति की है, जो कि कमल के ऊपर विराजमान है, अर्थात जो कि, जो कि भगवान ब्रह्मा है, मैं उनको भी आप में देखता हूँ। तो यहाँ से हम ये देख सकते हैं कि कैसे जो, जो सनातन संस्कृति है वो कितनी समावेशी है कि वह सभी इकाइयों को जिनकी की पूजा की जाती है उन सभी को अपने में सम्मिलित करती है। अर्जुन यहाँ पे आगे कहते हैं कि मैं सभी ऋषियों को और सभी दिव्य नागों को भी आप में देखता हूँ। अर्थात जितनी भी दिव्यता इस सृष्टि में उपस्थित है, जितने भी ऐसे इकाइयाँ हैं जिनकी की पूजा की जाती है, जो कि पूजनीय है किसी भी रूप में, किसी के लिए भी, किसी के लिए भी, भले ही वो फिर मनुष्य हो, मनुष्य में भी अलग-अलग परंपराएं हों, या वो कोई और प्राणी हो जिसके लिए कोई भी दिव्य है, तो मैं उन सभी को आपकी देह में देखता हूँ। तो आप समझ सकते हैं कि कितना समावेशी हमारा जो सनातन धर्म है वह है कि यह सभी जो भी दिव्य इकाइयां हैं जिनकी भी पूजा यहाँ पे की जाती है उन सभी को अपने में समावेश, समावेशित करने का प्रयास करता है। ये, ये नहीं कहता कि नहीं मेरा जो भगवान है वह सर्वोच्च है और तुम्हारा जो है वह नीच है, या और भी बुरा बोलते हैं कि वो शैतान है, ऐसा नहीं है। ये बोलते हैं कि जो भी, जो भी यहाँ पे पूजा जाता है, जो भी पूजनीय है यहाँ पे, वो सभी जो परमेश्वर है, जो परम तत्व है, उसमें सम्मिलित है। ये यहाँ पे इस प्रकार से अर्जुन बोल रहे हैं। तो अब आप यहीं पे समझ लीजिए कि देखिए उन्होंने बोला कि मैं आपकी देह में भगवान शिव को और भगवान ब्रह्मा को देखता हूँ। तो इससे हम समझ सकते हैं कि जो विष्णु हैं वाले हैं और जो शिव वाले हैं वह कैसे इसमें सामंजस्य बिठा सकते हैं। ईश्वर तो अनंत है, अनंत को आप अलग-अलग दृष्टिकोणों से भी यदि देखेंगे तब भी अनंत तो अनंत ही रहेगा और उसमें सब कुछ सम्मिलित रहेगा। तो यदि आप शैव वाले हैं और आप परमेश्वर को शिव के रूप से देखते हैं तो उसी में विष्णु भी सम्मिलित हो गए।
यदि आप वैष्णव हैं और आप परमेश्वर को विष्णु के रूप में देखते हैं तो उसमें शिव भी सम्मिलित हो गए। तो इस प्रकार से जो सांप्रदायिक अलगाववाद है वो नहीं होता इसमें। जो एक दूसरे के बीच में जो भी जो घर्षण होता है संप्रदाय के बीच में वो नहीं होता, क्योंकि एक ही में सब सम्मिलित हो गए। अब इसी बात को जो है वो दूसरे लोग भी समझ सकते हैं कि यदि ईश्वर है, परमेश्वर है, उसमें ही अल्लाह भी सम्मिलित हो गया तो अल्लाह जो है उसमें ही परमेश्वर भी सम्मिलित हो गया, तो इसमें कोई समस्या नहीं है। क्यों? क्योंकि अनंत है, हमारा जो विचार है वह अनंत का है। जो भी पूजनीय इकाई है वह सभी इसमें सम्मिलित हैं। तो इसमें फिर अल्लाह भी सम्मिलित हो जाएगा, इसमें जीसस भी सम्मिलित हो जाएगा, इसमें यहोवा भी सम्मिलित हो जाएगा, एक ओंकार भी सम्मिलित हो जाएगा, बुद्ध भी सम्मिलित हो जाएगा, इसमें शून्य सम्मिलित हो जाएगा, सारे इकाइयाँ जो हैं जिनकी भी पूजा की जाती है सभी सम्मिलित हो जाएंगे। ज़ीउस भी सम्मिलित हो जाएगा इसमें, इसमें ही अहुरा माज़दा भी सम्मिलित हो जाएगा, और जो पिछले थे, जो जो भी इन भगवान रहे हैं या ईश्वर हैं जिनकी पूजा की गई, वो सभी इसमें सम्मिलित हो जाते हैं। तो इस प्रकार से समावेशन करता है ये, कट काट कटाव नहीं करता है, ये ऐसा नहीं करता है कि मेरा अच्छा है तुम्हारा बुरा है, मेरा जो है मेरी पूजा पद्धति अच्छी है तुम्हारी पद्धति गलत है, ऐसे नहीं करता है। सभी पूजा पद्धतियों का सम्मान करता है, सभी पूजा पद्धतियों को वैध मान करके आगे आगे बढ़ता है हमारे जो सनातन संस्कृति का जो विचार है। तो अब समस्या यही होती है कि लोग अभी भी जो है अपनी आदिवासी प्रवृत्ति से ऊपर नहीं उठ पाए। जब आदिवासी लोग हुआ करते थे जो कि कभी किसी पर यदि हमला करके उसको हरा दे तो उनके उनका जो इष्ट होता था उसको नष्ट करके अपनी अपने इष्ट को वहाँ खड़ा कर देते कि देखो मेरा ईश्वर तुमसे श्रेष्ठ हो गया, इस प्रकार से कहते तो लोग उससे उठ नहीं पाते हैं, ऊपर उठ नहीं पा रहे हैं आज भी। तो इसीलिए यही बोलते हैं कि नहीं मेरा ईश्वर जो है वो अच्छा है, मेरे तरीके से पूजा करो, और कोई तरीका पूजा करने का ठीक नहीं है, मूर्ति नहीं बना सकते, ईश्वर को तुम चित्र नहीं बना सकते। तो ये सब जो है ये आदिवासी प्रवृत्तियाँ, आदिवासी सोच है ये, इस प्रकार से सोचना कि मेरा अच्छा है तुम्हारा बुरा है, ऐसा नहीं होता है। लोग यदि इस आदिवासी प्रवृत्ति से ऊपर उठ जाएं तो वह वास्तविक ईश्वर के स्वरूप को समझ सकेंगे जो कि अनंत है, जिसका कोई जिसकी कोई सीमा नहीं है, उसको विभिन्न विभिन्न रूपों से पूजा जा सकता है, विभिन्न विभिन्न रूपों से उसकी उपासना की जा सकती है। अब लोग अहंकार से निकल नहीं पाते बाहर, वो अपने अहंकार में फंसे रहते हैं और अपने ईश्वर को अपने अहंकार से जोड़ करके मूर्ख के मूर्ख ही रहते हैं। वह अपना अहंकार जोड़ लेते हैं अपने ईश्वर से और फिर दूसरों को बोलते हैं कि नहीं मेरे ईश्वर की तुम पूजा करो, मेरे ईश्वर की पूजा होगी बस, मेरा ईश्वर सबसे अच्छा है, मैंने तुमको हरा दिया, मेरा ईश्वर है, जो मैं बोलता हूँ वही सही है बस। तो इस प्रकार से जब लोग करते हैं कि मेरे साथ ही है बस ईश्वर, ईश्वर जो मेरे साथ ही है और मेरी सहायता करेगा, बाकी लोग तो मूर्ख हैं, ऐसे नहीं सोचना चाहिए। जो लोग ऐसे सोचते हैं वो अपने आप को सीमित कर रहे हैं, वो और अपने आप को बांधते जा रहे हैं, बांधते जा रहे हैं, बांधते जा रहे हैं, फैला नहीं रहे हैं वो स्वयं को, उल्टा अपने आप को और सिकोड़ रहे हैं और सिकोड़ रहे हैं और सिकोड़ रहे हैं, खुद तो सिकड़े में और साथ में अपने ईश्वर को भी सिकोड़ देते हैं। तो इस प्रकार की जो विचार विचारधारा है जहाँ पर कि बोला जाता है कि बस मेरा ईश्वर ये मेरे इष्ट के द्वारा ही प्रेम संभव है, मेरे इष्ट इष्ट के द्वारा ही पूजा संभव है, बाकी इष्ट सब बेकार हैं, इस प्रकार की सोच होती है। इसी सोच के द्वारा वास्तव में सांप्रदायिक तनाव बढ़ते हैं। तो लोग इसको फिर देखते हैं और राजनेता इसका उपयोग करते हैं, फिर राजनेता इसका उपयोग करके लोगों को बांटते हैं, लोग बंटते जाते हैं, स्वयं को काटते जाते हैं, सीमित होते जाते हैं।
और और पशु प्रवृत्ति में बस फंसते चले जाते हैं। तो आप अपने आप को इन सबसे बचा के रखिए और कभी भी अपने को सीमित मत कीजिए कि केवल इसी रूप से पद्धति से पूजा होगी, इसी रूप से मैं पूजा करूँगा। सभी जो पूजा पद्धतियाँ हैं वह सभी पूजा पद्धतियाँ वैध होती हैं। लोग समझदार होते हैं, सब कुछ ना कुछ सोच समझ के लोग कर रहे होते हैं दूसरे की जो अपने इष्ट की पूजा होती है, तो उसको समझने का प्रयास कीजिए, ना कि ये बोलिए कि वो वो गलत है और मेरा सही है, ऐसा नहीं होता। दूसरों को समझने का प्रयास कीजिए कि वो कैसे क्यों कर रहे हैं, वो क्या पूजा कर रहे हैं, कुछ तो होगा उसमें जभी तो वो पूजा कर रहे हैं। इतने सारे लोग पूजा कर रहे हैं, एक अरब से अधिक लोग पूजा करते हैं, तो क्यों कर रहे हैं वो? कुछ तो होगा ना उसमें, तभी तो कर रहे हैं। क्या एक अरब लोग मूर्ख हैं जो नहीं कर रहे पूजा? तो ये समझ नहीं पाते लोग, समझ नहीं पाते लोग, इसी कारण से ये ऐसे सांप्रदायिक तनाव होते हैं। तो अपनी जो आपकी जो आदिवासी प्रवृत्ति उससे ऊपर उठिए, समावेशन करने का प्रयास कीजिए, सभी को एक साथ जोड़ने का प्रयास कीजिए, तभी तो मानवता आगे बढ़ सकेगी, अन्यथा झगड़ते रहिए फिर एक दूसरे के साथ में। तो वो ही वाली बात है। तो आशा करता हूँ कि मैंने यहाँ पे इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।